दोस्तों नमस्कार, एक कागज का टुकड़ा आपकी योग्यता का निर्धारण नहीं कर सकता स्कूल की मार्कशीट हो या फिर कॉलेज का सर्टिफिकेट या फिर कोई डिग्री या डिप्लोमा इसके लिए घिसी पिटी यह है कहावत तो आपने सुनी ही होगी लेकिन हाँ, इस कहावत में दम जरूर है मैं एक सक्षक होने के नाते इस बात का भरपूर समर्थन करता हूँ कि सिर्फ एक कागज का टुकड़ा आपकी योग्यता का पूरा मापदंड नहीं हो सकता आप में अपार संभावनाएं हैं और उन संभावनाओं को तरासने और तलासने के लिए बहुत सारे मापदंड और पेरामिटर्स हो सकते हैं NCRT ने एक नई पहल शुरू की है जो एक तरीके से लागू हो भी चुकी है अब आपके बच्चों का मुल्यंकन आपके अपने बच्चे करेंगे मतलब बच्चे ही बच्चों को माक्स देंगे तो क्या गुरू जी का काम खतम हो गया है? नहीं ऐसा नहीं है आपको ये जानकर थोड़ा सा हो सकता है अजीव लगे लेकिन अब आपका बच्चा अपना assessment खुद करेगा यह उसमें आत्म विश्वास बढ़ाने की इरादे से किया गया है यह है उसमें उन सब चीजों को लाने की इरादे से किया गया है कि मुल्यंकन प्रणाली छात्र केंद्रित हो विद्यारती केंद्रित हो student oriented और student oriented हो किसी प्रकार से अगर ध्यान रखा जाए यह सब बातों का तो देखिए इसमें एक example एक उधारन हम ले लेते हैं और वो उधारन यह है जैसे आपका बच्चा स्कूल की क्लास में गया वहाँ जाने के बाद उसको क्लास अच्छी लगी या नहीं लगी वो assessment में ये बात बता सकता है क्लास में जाने के साथ-साथ वो खेल की गतिविधियों में भाग लेता है तो कौन से खेल में उसकी रूची है किस प्रकार के art and craft में उसका मन लगता है कौन सी संगीत की activity music activity उसको आकरशित करती है और कौन सा खेल उसे जो है वो लुभाता है ये सारी बाते internal assessment में खुद विद्यार्थी कर पाएगा अच्छा इससे आगे की बात जिन activities को वो tick mark करेगा कि मुझे वो लुभाती है या अच्छी लगती है उन में उसने कितना performance दिया उन में उसने अपने आप में कितना उन चीजों को पूर्ण किया यह भी महत्वपूर्ण रहेगा तो इसका मतलब assessment में उसका अपना काफी बड़ा रोल रहेगा अब आप कहेंगे ये होगा कैसे तो देखिए NCRT जैसा स्क्रीन पे आप एक देख रहे हैं लोगो बच्पन से हम इस नाम को सुनते आये हैं और हमारे जैसे लोगों की जिंदगी तो ये सुनते सुनते ही कट जाएगी NCRT National Council जो अपने आप में रास्ट्रिय परिशद है National Council of Education, Research and Training ये है भारत भर में पाठ्षे करम को फ्रेम करती है इसका अपने आप में एक Autonomous Body है जिसको परक कहा गया है पारक P-A-R-E-K-H और ये एक HPC रिपोर्ट तयार कर रही है जो एक तरीके से Holistic Progressive Card है जो बच्चे की संपूर्ण रिपोर्ट आपके सामने ला के रख देगा तो अब इस वीडियो के माध्यम से आपको मैं ये बताना चाहता हूँ कि अगर आपको लगता है कि आपके बच्चे की स्कूल के सर्टिफिकेट में मार्क्स बहुत अच्छे आ रहे हैं अगर्ट में वो बहुत अच्छा कर रहा है सब्जेक्स में बहुत अच्छे नंबर गेन कर रहा है तो ये नाकाफी है आप उसको activities में इंडल्स करें आने वाला दोर skills का होगा skill oriented होगा और इस skill oriented दोर में आपका बच्चा कहां stand करेगा ये सहरा उसकी खुद के assessment के साथ-साथ माता-पिता के involvement पे भी निर्वर करेगा मैं में बल्डोदी अभी रखती के माध्यम से आप से मुखातिब हो रहा था ऐसी ही यथार्थ तथ्य परक सूचनाओं के लिए जुड़े रहिए because authenticity is your priority enjoy your life, be safe, thank you